Hey guys welcome back to Vikram Tutorial. एक बार फिर से सभी का स्वागत करते हैं। आज का टॉपिक उत्तक भाग टू। अगर मेरा पहला भाग उत्तक का नहीं देखे तो देख लीजिएगा, पहले ही वीडियो बन चुका है। तो चलिए आज हम लोग सीधे पॉइंट की बात करते हैं। पहला पॉइंट, त्वचा, मुंह, आहार नली, रक्तवाहिनी नली का स्तर, फेफड़ों की कोपिका, वृक्कीय नली आदि सभी एपिथेलियम उत्तक से बने होते हैं। तो जहां भी ये पूछेगा कि रक्तवाहिनी किसका बना होता है, किस उत्तक का बना होता है, एपिथेलियम उत्तक। मुख स्तर एपिथेलियम उत्तक। इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। रक्त जिसको ब्लड हम लोग इंग्लिश में कहते हैं, एक प्रकार का संयोजी उत्तक जिसको कनेक्टिव Tissue कहते हैं। रक्त के तरल अधात्री भाग को प्लाज्मा कहते हैं। तो एक एक पॉइंट को अच्छे से समझ के आगे बढ़िएगा और लगातार प्रैक्टिस कीजिएगा, हर एक चीज का नोट्स बनाइएगा जिससे कि आपको कहीं भी एग्जाम में दिक्कत ना हो। प्लाज्मा में आरबीसी, डब्ल्यूबीसी तथा प्लेटलेट्स होते हैं। प्लाज्मा में प्रोटीन, नमक तथा हार्मोन भी होते हैं। अस्थि जिसको हड्डी कहते हैं, अंग्रेजी में बोन्स कहते हैं, संयोजी ऊतक का उदाहरण है। तो याद रखिएगा, देखिए कितना कितना हो गया। ब्लड एक संयोजी ऊतक, हड्डी भी एक संयोजी ऊतक। आगे बढ़ते हैं, अस्थि कैल्शियम तथा फास्फोरस से बनी होती है, यानी हमारी जो हड्डियां हैं उसमें कैल्शियम तथा फास्फोरस मिला मतलब रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है तेईसवां नंबर पॉइंट, कंडरा जिसको टेंडन कहते हैं, ये भी क्या है, संयोजी ऊतक है जो अस्थियों से मांसपेशियों को जोड़ता है। याद रखिएगा ये चीज, ठीक है। अस्थियों से अस्थियों को जोड़ने वाले को अंग्रेज क्या कहते हैं, आप लोग कमेंट करके बताइए। और अस्थि से मांसपेशियों को जोड़ने वाले को टेंडन या कंडरा कहते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट में, उपास्थि जिसको हम लोग कार्टिलेज कहते हैं, एक संयोजी ऊतक है। और उपास्थि का उदाहरण है नाक, कान, कंठ, ये सब उपास्थि है। अब है आगे, मस्तिष्क मेरुरज्जु तथा तंत्रिका ऊतक की कोशिकाओं को तंत्रिका कोशिका या न्यूरॉन कहते हैं। ये बहुत बार पूछा भी गया। वैसे सारे क्वेश्चन जो मैंने ला, मैं जो लाता हूं वो सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, एक भी पॉइंट छोड़ने लायक नहीं होता है। आगे बढ़ते छब्बीसवां पॉइंट, अनैच्छिक पेशियों को कार्डिक या हृदय पेशी कहा जाता है। नेक्स्ट है सत्ताईसवां पॉइंट, जाइलम पानी और खनिज पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाते हैं। तो ये भी ध्यान रखना है, एक एक चीज जबरदस्त याद रखना हर एक चीज को। आगे है नेक्स्ट, पेशी ऊतक तीन प्रकार के होते हैं, रेखित, अरेखित और कार्डिक, यह याद रखना है। मस्तिष्क मेरुरज्जु तथा तंत्रिका तंत्रिकाएं तंत्रिका ऊतक का बना होता है। और पहले भी बात किए थे, मुंह का स्तर, आंत की भीतरी स्तर एपिथेलियम ऊतक का बना होता है। कोशिकाओं के अध्ययन के विज्ञान को साइटोलॉजी कहते हैं और ऊतकों के अध्ययन के विज्ञान को हिस्टोलॉजी कहते हैं। तो आइए और आज का कोट के साथ समाप्त करते हैं सेशन को। छोड़ गए थे जो मुझे लूजर बनकर, अब उन्हें दिखाएंगे सक्सेसफुल होकर। छोड़ गए थे जो मुझे लूजर बनकर, अब उन्हें दिखाएंगे सक्सेसफुल होकर। तो सक्सेसफुल इंसान बनिए, क्योंकि आज के ज़माने में जो सक्सेसफुल है वही चल रहे हैं। तो चलिए आज के सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। लगातार Vikram Tutorial से जुड़े रहिए और अपना फीडबैक, अपना सजेशन कुछ भी अगर देना चाहते हैं दे सकते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।